Tiger 3 की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां टाइगर 2 की कहानी खत्म होती है। टाइगर और जोया अपने बेटे रेहान के साथ एक सुखी जीवन व्यतीत कर रहे हैं। हालांकि उनकी खुशी तब टूट जाती है जब उन्हें पता चलता है कि एक खतरनाक आतंकवादी संगठन, जिसका नाम जैक है, उनके बेटे का अपहरण कर लिया है। जैक का नेतृत्व एक खतरनाक आतंकवादी खालिद रशीद कर रहा है। रशीद एक पूर्व भारतीय सैनिक है जो देशद्रोही बन गया है। वह भारत को नष्ट करना चाहता है और जैक संगठन का उपयोग अपनी योजना को अंजाम देने के लिए करना चाहता है। टाइगर और जोया अपने बेटे को बचाने के लिए जैक के पीछे लग जाते हैं। उनकी यात्रा उन्हें दुनिया भर के कई देशों में ले जाती है, जिनमें रूस, तुर्की और ऑस्ट्रिया शामिल हैं। रास्ते में उन्हें कई खतरनाक चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, लेकिन वे अपने बेटे को बचाने के लिए हर कीमत चुकाने के लिए तैयार हैं। अपनी यात्रा के दौरान टाइगर और जोया को यह पता चलता है कि जैक की योजना केवल भारत को नष्ट करना नहीं है, बल्कि दुनिया के अन्य देशों को भी नष्ट करना है। जैक के पास एक खतरनाक हथियार है जिसका उपयोग करके वह पूरी दुनिया को तबाह कर सकता है। टाइगर और जोया को जैक को रोकना होगा और दुनिया को बचाना होगा। हालांकि यह काम आसान नहीं होगा। जैक बहुत शक्तिशाली है और उसके पास बहुत सारे संसाधन हैं, लेकिन टाइगर और जोया भी कम नहीं हैं। उनके पास हिम्मत, साहस और प्यार का बल है। टाइगर सलमान खान एक भारतीय जासूस जो अपने देश के लिए अपनी जान देने को तैयार है। जोया कैटरीना कैफ एक पाकिस्तानी आईएसआई आईएसआई एजेंट जो टाइगर से प्यार करती है और उसकी मदद करती है। रेहान शाहरुख खान के बेटे अबराम खान टाइगर और जोया का बेटा। खालिद रशीद Emraan Hashmi जैक संगठन का नेता। अन्य पात्र अंकुर विक्रम सिंह पठान शाहरुख खान टाइगर और जोया के बेटे का अपहरण। जैक संगठन की खतरनाक योजना। टाइगर और जोया की जैक का पीछा करते हुए दुनिया भर की यात्रा। टाइगर और जोया के द्वारा दुनिया को बचाने का मिशन। देशभक्ति, प्यार, हिम्मत, साहस, त्याग, बुराई पर अच्छाई की हमेशा जीत होती है। प्यार और हिम्मत किसी भी चुनौती को पार करने में मदद करते हैं।
देश के लिए सर्वोच्च बलिदान देना एक सच्चे देशभक्त का कर्तव्य है। फिल्म की समीक्षा टाइगर तीन एक एक्शन पैक्ड थ्रिलर फिल्म है जिसमें सलमान खान और कैटरीना कैफ की जबरदस्त जोड़ी है। फिल्म में शानदार एक्शन दृश्य हैं और कहानी भी काफी रोचक है। फिल्म का संदेश भी बहुत अच्छा है। फिल्म में इमरान हाशमी ने भी अपनी भूमिका को बखूबी निभाया है। वह एक खतरनाक और चालाक आतंकवादी के रूप में बहुत ही प्रभावशाली लगे हैं। फिल्म की सिनेमैटोग्राफी और निर्देशन भी काफी अच्छा है। फिल्म को दुनिया भर के कई खूबसूरत स्थानों पर शूट किया गया है। कुल मिलाकर टाइगर तीन एक बहुत ही अच्छी फिल्म है। यह एक ऐसी फिल्म है जिसे हर किसी को देखना चाहिए।